Hello friends, welcome to my smart classes. इस वीडियो में जो है हम लोग भूगोल को पढ़ेंगे, जो कि क्लास सिक्स से लिया गया है और ये जो है Ncert और JCERT का जो सारांश बताया जा रहा है उसका अगला चैप्टर है और ये सिक्स क्लास का Ncert का अंतिम चैप्टर है। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का बटन जरूर दबाइए, जिससे कि सारे वीडियो के नोटिफिकेशन जो है आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए पढ़ते हैं। तो इससे पहले जो है भारत की स्थिति के बारे में हम लोग जान चुके थे। अब हम लोग पढ़ेंगे कि भारत की जलवायु, वनस्पति और वन्यजीव, इन सभी चीज़ों के बारे में जो है इस वीडियो में हम लोग जो है चर्चा करेंगे। तो किसी विशाल क्षेत्र में अनेक वर्षों में मापे गए मौसम की औसत दशा को जलवायु कहते हैं। अगर प्रश्न हो कि जलवायु किसे कहेंगे और जलवायु कैसे परिभाषित किया जाता है, तो ये जो होगा किसी विशाल क्षेत्र में बहुत वर्षों तक जो है मापे गए मौसम की औसत दशा को जो है जलवायु कहा जाता है। मौसम एक विशेष समय में एक क्षेत्र के वायुमंडल की अवस्था को बताता है। यानी कि अगर मौसम किसे कहेंगे तो मौसम जो है एक विशेष समय पर जो है एक क्षेत्र के वायुमंडल की क्या अवस्था होती है उसी को जो है मौसम कहा जाएगा। देखिए यहाँ पर दो अलग-अलग चीज़ है, एक है जलवायु, एक है मौसम। तो जलवायु जो है वो अनेक वर्षों में मापे गए मौसम की औसत दशा जो होगी उसे जलवायु कहेंगे। और मौसम जो होगा किसी विशेष समय में जो है एक क्षेत्र के वायुमंडलीय अवस्था को बताता है। किसी स्थान का मौसम एवं जलवायु उसकी स्थिति, ऊंचाई, समुद्र से दूरी तथा भौतिक आकृति पर निर्भर करता है। यानी कि किसी स्थान का जो है मौसम और जलवायु किस पर निर्भर करता है, उसकी स्थिति क्या है। स्थिति कहने का मतलब जो है पृथ्वी पर जो है उसकी स्थिति क्या है, वो किस अक्षांश में है, किस देशांतर में है, इससे भी प्रभावित होता है। उसकी ऊंचाई क्या है और समुद्र से तल से जो है उसकी दूरी कितनी है और भौतिक आकृति कितनी है। अगर हम लोग भारत की ही बात करें तो उत्तर भारत में कुछ और मौसम होता है, मध्य भारत में कुछ और होता है, उसके बाद दक्षिण भारत में कुछ और मौसम होता है। और विश्व में सबसे अधिक वर्षा जो है मेघालय में स्थित मासिनराम में होता है। ये जीके के अंतर्गत बहुत बार पूछा गया है कि पूरे विश्व में जो है सबसे अधिक वर्षा जो है कहाँ होती है, वो मेघालय में मासिनराम में होती है। तो भारत में मौसम जो है चार प्रकार का है।
ये चार प्रकार का मौसम क्या क्या है? सर्दी है, गर्मी, वर्षा और शरद। यहाँ पर वर्षा को जो है आगे बढ़ता हुआ मानसून भी कहा जाता है और शरद ऋतु को जो है लौटता हुआ मानसून भी कहा जाता है। इसको हम लोग अभी एक चित्र के माध्यम से समझेंगे कि किस तरह से जो है वर्षा जो है आगे बढ़ता हुआ मानसून होता है और शरद ऋतु जो है लौटता हुआ मानसून होता है। साथ ही साथ जो है झारखंड का मौसम किस प्रकार का है, तो झारखंड में जो है तीन प्रकार का मौसम पाया जाता है, जैसे कि ग्रीष्म यानी गर्मी जो मार्च से मध्य जून तक होता है, वर्षा जो मध्य जून से अक्टूबर के आसपास तक होता है और शीत ऋतु जो है नवंबर से फरवरी तक। तो ये झारखंड की स्थिति है। घास झाड़ियों तथा पौधों पौधे जो बिना मनुष्य की सहायता से उपजते हैं उसे प्राकृतिक वनस्पति कहेंगे। यानी कि जो ऐसा घास झाड़ी या पौधा जो है बिना मनुष्य की सहायता से, यानी ना उसे मनुष्य ने लगाया ना उसे पानी दिया यानी कि सिंचाई किया, फिर भी अगर वो उगते हैं तो उसको जो है प्राकृतिक वनस्पति। वनस्पति का मतलब ये हो गया कि जितना तरह के पेड़ पौधे हो गए, घास झाड़ियाँ, वो सभी कुछ जो है इसके अंतर्गत प्राकृतिक वनस्पति को कहेंगे हम लोग। तो अब हम लोग देखते हैं कि आगे बढ़ता हुआ मौसम किस प्रकार का होता है, जो कि चर्चा हम लोग यहाँ पर कर रहे थे कि वर्षा जो है इसको जो है आगे बढ़ता हुआ मौसम भी कहेंगे। कैसे, देखिए यहाँ पर इस पिक्चर में जो है इसको थोड़ा बड़ा कर रहे हैं। एक जून को जो है यहाँ पर इस जगह पर जो है ये दक्षिण की ओर से जो है उत्तर की ओर धीरे धीरे बढ़ता है। एक जून को वहाँ रहेगा, फिर पाँच जून को इस जगह पर रहेगा और दस जून को जो है ये मुंबई का इसे लेते हुए जो है भुवनेश्वर पटना होते हुए जो है ये आगे की ओर जो है बढ़ता जाता है। फिर पंद्रह जून को यहाँ से फिर बढ़ रहा है, लखनऊ होते हुए फिर आगे जा रहा है पंद्रह जून को। फिर जुलाई में देखिए एक जुलाई जब आ जाएगा तो इस जगह पर होगा और पंद्रह जुलाई इस तरह से। तो ये क्या हो रहा है, मौसम जो है धीरे धीरे, ये मानसून जो है ये धीरे धीरे जो है आगे की ओर बढ़ रहा है। इसी को जो है वर्षा ऋतु को जो है यहाँ पर कहा गया है आगे बढ़ता हुआ मानसून, ठीक ना। तो ये चीज़ है, इसको और विस्तार होगा जब आगे की जो और भी जो है ट्वेल्थ क्लास में जब हम लोग इसका पढ़ेंगे तो ये और भी विस्तार रूप से पढ़ेंगे हम लोग। लेकिन यहाँ पर जानिए कि किस तरह से जो है मानसून जो है एक जून को चलता है और जुलाई के जो है पंद्रह जुलाई के आसपास जो है ये मानसून आगे बढ़ जाता है। इसके बाद जो है लौटता हुआ मौसम, मानसून जो है ये लौटता कैसे है, अब हम लोग जुलाई तक वहाँ पढ़े थे अब जो है लौटे कैसे, ये जो है देखिए यहाँ पर जो कह रहा है ये एक सितंबर की स्थिति है, फिर है पंद्रह सितंबर की स्थिति, फिर है एक अक्टूबर की स्थिति। अब वहाँ से लौट रहा है, पहले पहले जो था इस दिशा में जा रहा था, उत्तर पश्चिम की ओर ये जो है बढ़ रहा था। अब क्या हो रहा है कि अब जो है ये दक्षिण पूर्व की ओर जो है ये बढ़ रहा है, इसीलिए इसे जो है लौटता मानसून कहा जाता है। तो एक अक्टूबर की स्थिति जो होती है यहाँ तक पहुँच जाती है, फिर पंद्रह अक्टूबर को इस जगह पर, एक नवंबर को यहाँ पर और आगे बढ़ता है पंद्रह नवंबर को, और इसके बाद क्या है एक दिसंबर को जो है ये यहाँ तक पहुँच जाता है। तो इसके बाद जो है पंद्रह दिसंबर के आसपास जो है पूरा भारत से बढ़कर जो है श्रीलंका की ओर चला जाता है। इसको जो है लौटता हुआ मानसून कहेंगे। तो यही चीज़ जो यहाँ पर कहा जा रहा है, ये दो तरह के मानसून जो है भारत में होते हैं। वर्षा ऋतु को जो है मतलब कहा जाता है कि आगे बढ़ता हुआ मानसून और शरद ऋतु को लौटता हुआ मानसून। ये दो पिक्चर्स है और ये जो है झारखंड टेक्स्ट बुक से लिया गया है जो कि JCERT से है। इसके बाद है कि भारत की वनस्पतियों का वर्गीकरण। तो भारत में जो वनस्पतियों का वर्गीकरण किया गया है ये पांच प्रकार से जो इसको वर्गीकृत किया गया है। एक है उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन। ये वन जो है वहाँ पाए जाते हैं जहाँ सबसे अधिक वर्षा होती है और यहाँ जो है लकड़ियाँ बहुत कठोर होती है और इन वनों का विस्तार जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह और उत्तर पूर्वी राज्यों और पश्चिमी घाट पर जो है ये फैला हुआ है। प्रमुख वृक्ष जो है उष्ण कटिबंध में जो पाया जाता है सदाबहार वन, इसमें जो है प्रमुख वृक्ष जो है महोगनी, एबोनी, रोजवुड, ये जो है इसके मुख्य जो है वृक्ष हैं। कटहल एक सदाबहार वन में पाया जाने वाला वृक्ष है। देखिए कटहल जो है हम लोग लगाते हैं, ये जो है सदाबहार वन में पाया जाने वाला एक प्रकार का वृक्ष है। एक चित्र और हम लोग देखेंगे कि प्राकृतिक वनस्पति जो फैला हुआ है, जिसे बताया गया कि ये पांच प्रकार का वनस्पति भारत में जो है वर्गीकृत किया गया है, ये किस तरह से फैला हुआ है। यहाँ पर देखिए जितना भी काले रंग का है ये जो है उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन है। ये याद रखिएगा, ये आप जब इन राज्यों के साथ में भी इसको देखिएगा तो बहुत अच्छा से समझ में आएगा कि ये कैसे फैला हुआ है। ये जो हिस्सा है ये उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन है। ये जो काला वाला हिस्सा है जहाँ जहाँ दिखाया जा रहा है भारत का, इन सभी जगहों पर जो है उष्ण कटिबंध सदाबहार वन पाए जाते हैं। और इसके बाद जो है उष्ण कटिबंध पतझड़ वन, ये जो लाल वाला जो ये हिस्सा है, यानी कि ये वाला हिस्सा जो कहा जा रहा है, ये हिस्सा जो होगा ये जो है उष्ण कटिबंधीय पतझड़ वन इसको कहेंगे। और पर्वतीय वन जो है ये ग्रीन कलर का है और ये जो है आपका पर्वतीय वन जो है इन जगहों पर पाया जाता है। कहाँ पर? ये जो है अरुणाचल प्रदेश का जो हिस्सा है, इन सभी जगहों पर जो है इसको जो है पर्वतीय वन कहा जाएगा। अब जो है मैनग्रोव वन कहाँ पाया जाएगा? तो मैनग्रोव वन जो है ये देखिए इस जगह पर जो है मैनग्रोव वन जो है पाया जाएगा। इसके बाद है उष्ण कटिबंधीय कटीले वन, पीले रंग से जहाँ जहाँ दिखाया गया है ये जो है उष्ण कटिबंधीय कटीले वन इन सभी जगहों में जो है ये गुजरात का हिस्सा, राजस्थान, इन सभी जगहों पर जो है ये वन पाया जाता है। तो ये है भारत का जो प्राकृतिक वनस्पति कहाँ कहाँ पाया जाता है। ये चित्र भी जो है झारखंड टेक्स्ट बुक से लिया गया है क्लास सिक्स के, जो आपको आसानी से मिल जाएगा। इसको एक दो बार जो है बहुत अच्छी तरह से देख लीजिए कि प्रश्न आ जाए कि कहाँ पर किस तरह का वन पाया जाता है या फिर किस राज्य में, तो आप इसको आसानी से आपको याद हो जाएगा कि कहाँ पर ये पाया जाएगा। इसके बाद है उष्ण कटिबंधीय पतझड़ वन। इन वनों को जो है मानसूनी वन भी कहा जाता है। और यहाँ पर जो है वृक्ष जो होते हैं, साल जिसको कि सखुआ कहते हैं, ये पाया जाता है। सागौन, पीपल, नीम एवं शीशम, ये सभी जो है उष्ण कटिबंधीय पतझड़ वन में पाया जाता है। जैसे कि राज्य में अगर कहा जाए तो मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और महाराष्ट्र, इन सभी जगहों पर जो है उष्ण कटिबंधीय पतझड़ वन पाया जाता है। मरुस्थलीय वन, ये जो है शुष्क भागों में पाया जाएगा और यहाँ पर जो वृक्ष या फिर जो झाड़ियाँ होती है वो कैक्टस, बबूल, कीकर और खैर, ये सब जो है मरुस्थलीय वन का पाया जाता है। ये कौन कौन राज्य में होगा? राजस्थान में होगा, पंजाब में होगा, हरियाणा, गुजरात, इन सभी जगहों पर जो है मतलब जो है मरुस्थलीय वन पाए जाते हैं, जो कि शुष्क भाग होता है, उन सभी जगहों में जो है ये मरुस्थलीय वन होते हैं। इसके बाद है पर्वतीय वन। पर्वतीय वन में जो है यहाँ पर जो है शंकुधारी वृक्ष पाया जाता है, इसलिए इसको जो है शंकुधारी वन भी कहा जाता है। और यहाँ पर जो वृक्ष होते हैं उसकी पत्तियाँ जो होती है पतली होती है। यहाँ पर जो वृक्ष पाए जाते हैं वो है चीड़, पाइन, देवदार, ये वृक्ष जो है पर्वतीय वनों में पाया जाता है। इसके बाद है मैनग्रोव वृक्ष। ये जो है डेल्टा क्षेत्र में, जैसे बताए थे कि ब्रह्मपुत्र और गंगा नदी के पास में जो सुंदरवन डेल्टा है, उन सभी क्षेत्रों में जो है ये मैनग्रोव वन जो है पाया जाता है। ये मुख्यतः पश्चिम बंगाल के सुंदरवन डेल्टा तथा अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जो है ये पाया जाता है। और यहाँ पर वृक्ष कैसा होता है, तो यहाँ पर जो है वृक्ष जो है बेंत और सुंदरी, ये दो तरह का वृक्ष जो है पाए जाते हैं। तो देखिए इसमें आपको याद यही रखना है कि मतलब किस तरह का वन जो है किन प्रदेशों में पाया जाता है, खासकर इससे प्रश्न बनते हैं। इसलिए आप इन दो चित्रों को बहुत ही अच्छी तरह से समझिए और इसमें से इन्हीं दो चित्रों के माध्यम से बहुत सारे प्रश्न बनते हैं, ठीक ना। इसमें तो ये नहीं पूछेगा कि मानसून किसको कहेंगे, ये तो क्या है कि लौटता हुआ और जो है ये जाता हुआ मौसम, ये मानसून, इससे प्रश्न आ सकता है। और साथ ही साथ जो है प्राकृतिक भाग से जो विभाजित किया गया है इससे प्रश्न होगा, ठीक ना। इसके बाद जो है अब हम लोग देखते हैं कि झारखंड की प्राकृतिक वनस्पति स्थिति कैसी है। तो झारखंड की जो प्राकृतिक वनस्पति जो स्थिति है वो है दो वर्ग में है। एक है उष्णकटिबंधीय आर्द्र पतझड़ वन, ये वन वहाँ पाए जाते हैं जहाँ पर वार्षिक वर्षा जो है 120 सेंटीमीटर से अधिक हो। और उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन जो है वहाँ पाया जाता है जहाँ वार्षिक वर्षा 120 सेंटीमीटर से कम हो। तो झारखंड की प्राकृतिक जो वनस्पति है दो वर्गों में विभाजित है। झारखंड के कुल क्षेत्रफल का उनतीस दशमलव छः एक प्रतिशत भाग पर वन पाया जाता है। तो ये झारखंड से संबंधित अगर प्रश्न जो बनेगा तो उसमें बन सकता है कि झारखंड के कुल क्षेत्रफल का जो है कितना प्रतिशत भाग जो है वन पाया जाता है। तो इसका आंसर होगा उनतीस दशमलव छः एक, यानी कि कहीं कहीं पर तीस प्रतिशत भाग भी लिखा हुआ है। अब आते हैं वन्य प्राणी, ठीक ना, जो वनों में जो प्राणी जीव रहते हैं। गुजरात के गिर वन में जो है एशियाई शेर का निवास है। ये पूछा भी जाता है कि मतलब एशियाई शेर कहाँ पाए जाते हैं, तो गिर वन में जो कि गुजरात में है। एक सींग वाला गेंडा असम के जंगलों में पाया जाता है और राजस्थान का भरतपुर पक्षी अभयारण्य प्रमुख है। इसमें जो है भरतपुर का जो पक्षी अभयारण्य है ये भी जो है एक महत्वपूर्ण स्थल है जहाँ पर प्राणी जो है वन्य जीव जो है ये पाए जाते हैं। और इन वन्य जीवों को जो है संरक्षण भी दिया गया है। ये संरक्षण जो है भारत में वन्य एवं वन्य जीवों के संरक्षण के लिए उन्नीस सौ बहत्तर वाइल्ड लाइफ एक्ट पारित किया गया है। ये प्रश्न जो है बहुत ही महत्वपूर्ण जो तथ्य है ये। ये देखिएगा कभी-कभी पर्यावरण अध्ययन से संबंधित जो प्रश्न पूछे जाते हैं यहाँ से पूछा जाता है कि भारत में जो है वन वन्य जीवों के संरक्षण कब लागू किया गया था? तो ये जो है उन्नीस सौ बहत्तर में जो है वर्ल्ड लाइफ एक्ट पारित किया गया था। अब हम लोग देखेंगे कि झारखंड में जो है वन्य जीवों का संरक्षण जो किया गया है उसमें कौन-कौन से नेशनल पार्क और अभ्यारण्य है और किस जिले में है। तो इसमें सबसे पहला है कि बेतला नेशनल पार्क, ये जो है लातेहार में है। हजारीबाग अभ्यारण्य जो है ये हजारीबाग में है। पलामू अभ्यारण्य ये लातेहार में है। महुआ टाड़ भेड़िया अभ्यारण्य लातेहार में। दलमा अभ्यारण्य पूर्वी सिंहभूम में। तोपचांची अभ्यारण्य जो है ये धनबाद में है। और लावा लॉन्ग ये चतरा में है। कोडरमा अभ्यारण्य कोडरमा में है। पारसनाथ अभ्यारण्य गिरिडीह में है। पालकोट अभ्यारण्य गुमला में है। उधावा झील पक्षी विहार ये जो है साहेबगंज में है। तो झारखंड से संबंधित प्रश्न जो कि Jtet में हो गया, चाहे फिर JTET(mains में हो गया, या फिर जेएसएससी के एग्ज़ाम देते हैं वहाँ पर भी जो है इस तरह के प्रश्न आते हैं। अभ्यारण्य और नेशनल पार्क दिया हुआ रहता है और वो किस जिले से संबंधित है इसके बारे में भी जो है प्रश्नों को पूछा जाता है। तो ये था क्लास सिक्स का जो है अंतिम पाठ है भूगोल का, ठीक ना। और सभी के जो है सारांश दिया जा चुका है और इसमें जो है Ncert को भी शामिल किया गया है, इससे जिससे कि संपूर्ण तैयारी हो सके। और ये वीडियो आपको जैसा भी लगा हो लाइक और डिसलाइक का बटन दबा के ज़रूर बताइए और कमेंट भी कीजिए। और अगर आपके मन में भी किसी तरह का प्रश्न हो तो ये भी ज़रूर पूछिए। Thank you.